दोस्तों हमारे चैनल गान भर्णडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेगे बिजली का करंट कग जड के मारता है और कग चिप का लेता है। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस सब्सक्राइब कर ले त करंट का जटका लगा और आपने ये भी सुना होगा कि कोई व्यक्ति करंट के कारण इलेक्ट्रिक वायर से चिपक गया। प्रश्ण यही है कि जब विदुत धारा एक ही होती है तो फिर कभी करंट लगता है और कभी चिपक जाते हैं। ऐसा क्यूं होता है। इस सवाल का चवाब तलाशने के लिए हमें बिजली के करंट के प्रकार समझने होंगे। बिजली का करंट दो प्रकार का होता है। पहला AC यानी Alternating Current और दूसरा DC यानी Direct Current। यदि आप AC और DC में अंतर समझ जाएंगे तो आप ये भी समझ जाएंगे कि कौन से वायर में किस प्रकार का क करंट हो सकता है और वे है जटका देगा या चिपका लेगा। Alternating Current यानी वो करंट जो आपके घर में सप्लाई किया जाता है। जैसा कि नाम से स्पष्ठ है। Alternating Current दोनों वायर पॉजिटिव एवं नेगेटिव एक साथ प्रवाहित होता है। फर्क सिर्फ इतना होता है कि एक वायर में अधिक और दूसरे वायर में कम मात्रा में प्रवाहित होता है। जिस वायर में ज्यादा करंट होता है उसे आप फिस कहते हैं और जिसमें कम उसे यूट्रल। Alternating Current के संपर्क में आने से मनुष्य को कमपन महसूस होता है या फिर छटके लगते हैं। सुरक्ष एक ऐसा करंट है जिसे हम भीन-भीन माध्यम प्राप कर सकते हैं इसे हम रसाइनिक क्रिया द्वारा भी उत्पन कर सकते हैं तथा सौर उर्जा के माध्यम से भी उत्पन कर सकते हैं विद्युत के क्षेत्र में सर्वप्रथम डाइरेक्ट करंट यानी DC करंट का अविशकार हुआ था,पहरे अधिक तर इलेक्ट्रोनिक उप करेंट डायरेक्ट करेंट के माधियुम'S से चलते हैं,डायरेक्ट करेंट की सबसे अच्छी बात की है कि हममसे स्टॉर कर सकते है जैसे inverter की या car की battery में या फिर किसी भी प्रकार की battery में और सबसे बुरी बात ये है कि direct current मनुष्य को जटका मा कर दूर नहीं करता बलकि चिप का लेता है और कई बार जान लेने के बाद ही छोड़ता है direct current का पतला सा wire भी यदि आपके उंगली से चिपक जाए तो कम से कम इतना हिस्सा तो नश्ट कर ही देगा जितने हिसे में wire टच हुआ है यानि direct current जान लेवा है आपको चिप का लेता है और आपके अंदर की प्राण शक्ति समाप्त हो जाती है तो दोस्तों आपको हमारा वीजियो कैसा लगा प्लिस कमेंट जरूर करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीजियो लाते रहें रन्यवाद